ये लाइन भी यहाँ पे मैं आप लोगों को नोट करा देता हूं कि all proteins are made up of 20 standard amino acid, ठीक है, ये तो बात मैंने बताई थी, लेकिन दूसरा स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, more than 900 amino acids, different type of amino acids, ठीक है, ये डिफरेंट टाइप की बात हो रही है, एग्जिस्ट इन नेचर। लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर 900 से भी ज्यादा अलग-अलग प्रकार के अमाइनो एसिड्स मिलते हैं, लेकिन उनमें से 20 केवल पार्टिसिपेट करते हैं किसमें? 20 केवल पार्टिसिपेट करते हैं Protein Synthesis में। दोनों स्टेटमेंट का मतलब समझ गए आप लोग? Is that clear to each and everyone? Yes और नो बताओ मुझे।
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, अब जो स्टैंडर्ड अमाइनो एसिड्स है, ठीक है, standard amino acids are classified on the basis of on the basis of their side chain properties, on the basis of their side chain properties. मतलब साइड चेन कैसी है उसके बेस पे जो है क्लासिफिकेशन होगा, ठीक है, उस अमाइनो एसिड का कि वो हाइड्रोफोबिक है कैसा है, ये सब डिसाइड किसके बेसिस पे होता है? साइड चेन की प्रॉपर्टी के बेसिस पे होता है। कोई अमाइनो एसिड पोलर है, कौन सा जो है एसिडिक है, कौन सा बेसिक है, ये सब बातें किसके बेसिस डिसाइड होती हैं? किसके बेसिस पे डिसाइड होती है बच्चे?
Side chain property.
Side chain property के।
साइड चेन के बेसिस पे।
तो यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज है, सभी को पता है water is the universal solvent, और वाटर जो है वो एक पोलर टाइप का सॉल्वेंट है ना बच्चे, यस और नो, कि water is a polar solvent. किसी बच्चे को मालूम है कैसे पता चलता है हमें कि ये मॉलिक्यूल पोलर है, ये पोलर नहीं है? देखो मैं तो बहुत सिंपल सी बात करता हूँ, मैं बहुत ज्यादा केमिस्ट्री का क्वेश्चन नहीं पूछना चाह रहा था आप लोगों से, क्योंकि हमें केमिस्ट्री नहीं पढ़नी है, हमें तो Biochemistry पढ़नी है। केमिस्ट्री, Biochemistry का मतलब होता है केमिस्ट्री ऑफ बायोमोलिक्यूल्स। तो हमारा लेना देना सिर्फ इतना ही है कि हम वाटर की प्रॉपर्टीज समझ लें, हाँ वाटर की प्रॉपर्टीज समझ लें और हम बायोमोलिक्यूल्स की प्रॉपर्टीज समझ लें। अगर हमें ये पता लग जाए कि ये बायोमोलिक्यूल के अंदर ये जो है पोलर होता है, ये नॉन पोलर होता है, अगर ऐसा कुछ पता लग जाए हमें, तो हमारे लिए बड़े आसानी होगी। हम कह देंगे नहीं ये पोलर के साथ में इंटरेक्ट कर रहा होगा, और हमें पता चल जाए कि मॉलिक्यूल का कौन सा पोलर है जो कि नॉन पोलर है, और नॉन पोलर तो पोलर के साथ में इंटरेक्ट करता नहीं है। <clears throat> हाँ, तो नॉन पोलर वाला पोर्शन या हाइड्रोफोबिक पोर्शन किसके साथ में इंटरेक्ट करेगा, क्यों इंटरेक्ट करेगा, अगर ये थोड़ा सा आइडिया हमें लग जाए तो पता है बहुत चीजें, बहुत चीजें आसान हो जाती हैं।
सर।
यस बेटा बोलो, क्या पूछ रहे थे बच्चे? देखो आप तो केमिस्ट्री की बातें बोल रहे हो, जितने भी ऑप्शंस, डाइपोल, <clears throat> ये सब partial charges, partial positive negative charges, hydrogen bonding, hydrogen bonding ठीक है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग हमारे काम की है। चलिए मैं आपको एक बहुत सिंपल सी ट्रिक बताता हूँ, ठीक है। मेरे लिए ये बहुत, मतलब बहुत आसान है, मतलब आइडेंटिफाई करना कि कहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्ड बनेगा कहाँ पे नहीं बनेगा। <clears throat> हम्म। मुझे अगर ये छह ग्रुप्स कहीं पे दिखाई दे जाते हैं किसी मॉलिक्यूल के अंदर, तो मैं उस मॉलिक्यूल को पोलर मान लेता हूँ। क्या कहा मैंने? छह ग्रुप, मैं छह ग्रुप की बात करूंगा। ये ग्रुप पोलर ग्रुप्स की कैटेगरी में आते हैं। और पोलर ग्रुप्स कौन-कौन से हैं बच्चे? पहला जो ग्रुप है वो हाइड्रोक्सिल ग्रुप है, आपको दिख रहा होगा। पहला जो ग्रुप है वो कौन सा ग्रुप है बच्चे? हाँ, हाइड्रोक्सिल ग्रुप है। हाइड्रोक्सिल ग्रुप के अलावा मैंने लिखा यहाँ पे कार्बोक्सिलिक ग्रुप, मैंने लिखा यहाँ पे अमाइन ग्रुप, मैंने लिखा यहाँ पे अमाइड ग्रुप, मैंने लिखा यहाँ पे एल्डिहाइड ग्रुप, और मैंने लिखा यहाँ पे थायोल ग्रुप। इसको कहा जाता है थायोल या फिर हाइड्रिल। सल्फहाइड्रिल मतलब एक हाइड्रोजन है और एक सल्फर है, ठीक है। बस बायोलॉजी की केमिस्ट्री बस इन्हीं छह ग्रुप के इर्द गिर्द घूमती है, बहुत कुछ ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। अगर आपको ये पता चल जाए किसी ग्रुप, किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर ये ग्रुप है, तो ये ग्रुप पानी के साथ में क्या कर रहा होगा। ये पोलर ग्रुप के एग्जाम्पल मैंने आपको दिए हैं। Polar interacts with polar, और पोलर पोलर का जो इंटरेक्शन होता है वो जनरली वो जनरली हाइड्रोजन बॉन्डिंग के थ्रू होता है। तो कहीं पे भी ये ग्रुप आपको सीधे सीधे दिखा हुआ मिल जाए <clears throat> किसी मॉलिक्यूल के अंदर, तो आप क्या आंसर करोगे वहां पे, क्या बोलोगे उसके बारे में? यही बोलोगे ना कि ये ग्रुप्स वाटर के साथ में क्या बना रहे होंगे, कैसे इंटरेक्ट कर रहे होंगे वाटर के साथ में, बाय मेकिंग हाइड्रोजन बॉन्ड्स। ठीक है, like dissolves like, polar polar का इंटरेक्शन होता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग। इसके अलावा चार्ज एंटिटीज, चार्ज एंटिटीज भी वाटर में सॉल्युबल होती हैं बच्चे, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज, ठीक है, किसी मॉलिक्यूल के ऊपर पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज है वो भी वाटर के अंदर सॉल्युबल होती हैं। इसका एग्जाम्पल है सॉल्ट। सॉल्ट को जब पानी के अंदर डाला जाता है तो सॉल्ट का, कॉमन सॉल्ट का जो फॉर्मूला होता है दैट इज NaCl ना। <clears throat> सोडियम जो है एक हाईली इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम है, क्लोरीन जो है वो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, तो क्लोरीन सोडियम से इलेक्ट्रॉन लेके भाग जाता है, अलग हो जाता है, उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाता है, और सोडियम जब अपना इलेक्ट्रॉन दे देता है तो उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। इसका मतलब जैसे ही पानी के अंदर NaCl को डाला जाता है उसके आयंस डिसोसिएट होके सोडियम और क्लोराइड आयंस में डिसोसिएट हो जाते हैं और वाटर के अंदर सॉल्युबल हो जाते हैं। इसका मतलब जो positively charge negatively charge entities हैं वो भी वाटर के अंदर सॉल्युबल होती हैं through the formation of through the formation of hydrogen bonding. ऐसा कैसे होता है वो भी मैं बता देता हूं। <clears throat> ये Na पॉजिटिव है, हम्म, और आपको पता होना चाहिए कि जो वाटर की जो ऑक्सीजन है उसके ऊपर होता है स्लाइट, क्या होता है, स्लाइट या पार्शियल नेगेटिव चार्ज। क्या होता है, पार्शियल नेगेटिव चार्ज। तो ऐसे ही बहुत सारे वाटर के मॉलिक्यूल्स इस तरीके से इंटरेक्ट कर रहे होते हैं, किसके साथ में, सोडियम आयन के साथ में। इस वजह से वाटर के साथ में जो ये आयंस हैं वो क्या बना रहे होते हैं, they also make hydrogen bonds. हाँ ना, क्लोराइड आयंस की बात करेंगे तो फिर अपोजिट हो जाएगा, फिर हाइड्रोजन वाला जो है क्लोराइड की साइड आ जाएगा, क्योंकि हाइड्रोजन के ऊपर क्या है यहाँ पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज है। हम्म, तो आपको ऐसे समझना चाहिए कि जो सोडियम आयन है उसको बहुत सारे वाटर के मॉलिक्यूल चारों तरफ से घेर के रखे हुए हैं और उसके साथ में क्या बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं बच्चे, Hydrogen bonds. और ये जो बहुत सारे वाटर के मॉलिक्यूल्स ने घेर के रखा हुआ है सोडियम आयन को, इसको क्या बोलते हैं? सॉल्वेशन बोलते हैं ना। क्या बोलते हैं बच्चे? क्या बोलते हैं बच्चे? सॉल्वेशन। सॉल्वेशन का मतलब ये है <clears throat> कि कितने वाटर के मॉलिक्यूल्स ने किसी आयन को घेर के रखा हुआ है, किसी मॉलिक्यूल को घेर के रखा हुआ। क्लियर है पॉइंट? हम्म, तो आपको चार्जेस वाले कैसे सॉल्युबलाइज होते हैं हमेशा याद रखना, कहीं पे भी पोलर की बात हो रही हो और पानी में घुलने की बात हो रही हो, पानी में सॉल्युबलाइज होने की बात हो रही हो, वहां पे एक ही बात हम लोगों को ध्यान रखनी है। क्या है वो? क्या है वो बच्चे? Hydrogen bonding. हम्म, ठीक है, क्लियर है ये पॉइंट? <clears throat> क्लियर है? अब नॉन पोलर की पहचान आप लोग कैसे करोगे? दी नॉन पोलर ग्रुप्स, हाइड्रोफोबिक जिनको कहा जाता है, इनको हम कहते हैं नॉन पोलर ग्रुप्स। ये मिथाइल ग्रुप है, दो कार्बन वाला क्या हो जाएगा? इथाइल हो जाएगा। तीन कार्बन वाला क्या हो जाएगा बच्चे? प्रोपाइल। चार वाला ब्यूटाइल, पांच वाला pentyl, hexyl, heptyl, octyl, nonyl, decyl and so on ना। तो ये जो ग्रुप्स हैं <clears throat> इस तरीके के, इनको कहा जाता है नॉन पोलर या फिर हाइड्रोफोबिक ग्रुप्स। और अगर कहा जाए कि इथाइल मिथाइल के बीच का इंटरेक्शन कौन सा होता है, तो यहां पे जो इंटरेक्शन आपको याद रखना है, इंटरेक्शन का नाम है हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन। क्या नाम देना है? Hydrophobic interaction. इसका बहुत सिंपल सा एग्जांपल है जो आप कॉमन डे में भी देखते हो <clears throat> डेली। पानी के अंदर ऑयल डाल दो, घर का ऑयल, मस्टर्ड ऑयल, एनीथिंग, तो आप देखोगे कि वो इनसॉल्युबल होगा वाटर के अंदर और वो ऊपर तैरने लगेगा पानी के ऊपर। उसको आप थोड़ा सा शेक कर दोगे तो जो ऑयल की ड्रॉपलेट्स हैं वो एक दूसरे से अलग हो जाएंगी, छोटी-छोटी फॉर्म में अलग हो जाएंगी, लेकिन थोड़ी टाइम के लिए उसको जो है <clears throat> स्टिल करके रख दो, उसको हिलाओ मत, शेक मत करो, तो वो दो बूंदे, छोटी-छोटी बूंदे एक दूसरे के साथ में दोबारा से इकट्ठी हो जाती हैं और एक बड़ी जो है ड्रॉपलेट बना लेती हैं। तो वो जो ड्रॉपलेट्स हैं वो एक दूसरे की तरफ किस तरीके से खींची आती हैं, किस कारण की वजह से खींची आती हैं? <clears throat> किस कारण की वजह से खींची जाती है बच्चे? हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन को कहते हैं अट्रैक्टिव फोर्स बच्चे, अट्रैक्टिव फोर्स। ये हमेशा अट्रैक्टिव होता है, रिपल्सिव कभी नहीं होता। हाइड्रोजन बॉन्डिंग, जितने भी बॉन्ड्स हैं एक्सेप्ट वंडरवॉल, सारे के सारे अट्रैक्टिव होते हैं। वंडरवॉल जो है वो अट्रैक्टिव फोर्स भी होता है और रिपल्सिव भी होता है और सबसे वीकेस्ट होता है। हम्म। तो बेसिकली अगर आपको इस टाइप का भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो छोटी-छोटी ड्रॉपलेट्स होती हैं ऑयल की वाटर के अंदर, ऑयल की वाटर के अंदर, तो वो मिलके जब एक बड़ी ड्रॉपलेट, एक बिग ड्रॉपलेट, एक लार्ज ड्रॉपलेट बनाती हैं, तो वो कौन से इंटरेक्शन की वजह से होता है? The answer will be hydrophobic interaction. इस बात को जरा नोट करो और फिर हम लोग क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग स्ट्रक्चर पढ़ना स्टार्ट करते हैं अमाइनो एसिड्स की, स्टैंडर्ड अमाइनो एसिड की।